वैसे तो आप रिब्यू टैब में जाकर के एक्सल के किसी एक पर्टिकुलर सेल या दो तीन सेल या कितना भी आपको चाहिए हो उस पर पासवर्ड लगा सकते हैं एक शौटकट की भी है जो मैंने आपको पहले भी बताई है प्रेस करेंगे तो आपको कहा आना है आपको आना है प्रोटेक्शन पर तो यह लॉक्ट हटा दीजेगा और यहां से ओके कर दीजेगा अब ओके करने के बाद आपको क्या करना है सिंपली रिव्यू टैप पर जाना है और इसके लिए आपको पासवर्ड दे देना है ठीक है तो यह protect sheet दिया हुआ है और यहाँ पर हमें password देना है ठीक है तो यहाँ पर मैं password देता हूँ कुछ ठीक है तो यह password दे दिया और फिर यहाँ पर ok किया और फिर इसी password को confirm कर देते हैं कुछ इस तरीके से और अब enter press कर देते हैं अब देखते हैं कि क्या हम इसमें कुछ changing कर पाते हैं क्योंकि यही cell हमने select की थी तो यहां पर अब हम कुछ भी type नहीं कर पा रहे हैं आप देख सकते हैं यह भी एक तरीका है हलाकि review tab में तो आपको जाना ही पड़ा लेकिन यह एक अच्छा तरीका है